वो जो सलमान की बॉल पर shadab khan ने लॉन्ग ऑन के ऊपर से छक्का मारा, वो छक्का नहीं था, वो एक स्टेटमेंट था कि shadab khan अभी जिंदा है।
बड़े बड़े बॉलर्स को शादाब 24 में 41 रख के घुटने
3 नंबर मारता है।
और लाहौरियों, कैसा रहा दिन, कैसा रहा आज की रात? shadab khan ने जमकर धुलाई कर दी है।
lahore qlander भैया मेरी फेवरेट टीम है। आज भैया मेरी फेवरेट टीम की जो फैंटी लगी है ना भैया, वो आप सबके सामने है।
Shadab Khan, captain Shadab Khan, bowler Shadab Khan और बैट्समैन shadab khan, हर तरफ shadab khan. और
ये शादाब जैसा मतलब अजीबो गरीब प्लेयर भी 170 की स्ट्राइक रेट से खेल रहा है।
shadab khan ने तीसरे नंबर पे आके हैरिस रऊफ टेपिया, शाहीन शाह अफरीदी और जमान खान की जिस तरीके से धुलाई की है।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आपने हाईलाइट्स में देख लिया है, चंद सेकंड के बाद हम मुकम्मल वीडियो की तरफ भी चलते हैं। दोस्तों, आज psl का पहला मैच था। ये मैच lahore qlander और islamabad united के दरमियान खेला गया है। islamabad united ने बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस के ज़रिए ये मैच जीत लिया है। ख़ास करके shadab khan ने बहुत ही अच्छी बैटिंग और बॉलिंग के ज़रिए आज मैच जिताया है। shadab khan ने आज 41 गेंदों पर 77 रन बनाए हैं और सलमान अली आगा ने भी बहुत ही अच्छी बैटिंग की है आज। उन्होंने भी shadab khan का भरपूर साथ दिया है। आइए इसके ऊपर इंडियन मीडिया का क्या रद्द अमल है, चलो वीडियो की तरफ चलते हैं। वीडियो में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को एक दफ़ा लाइक और शेयर भी कर दें। चलो मुकम्मल वीडियो की तरफ चलते हैं।
वो जो सलमान की बॉल पर shadab khan ने लॉन्ग ऑन के ऊपर से छक्का मारा, वो छक्का नहीं था, वो एक स्टेटमेंट था कि shadab khan अभी जिंदा है। ये नया सीजन है, होगी lahore qlander पिछले साल की चैंपियन, उससे पहले की भी चैंपियन, लेकिन ये नया साल है, नया आगाज है और shadab khan पाकिस्तान की टीम में वापसी करने को बेकरार है। psl 9 की शुरुआत हो गई है और जबरदस्त मुकाबला जो है पहले मैच का देखने को मिला lahore qlander और islamabad united के बीच में। लेकिन इस मैच में कमाल जो है शादाब का देखने को मिला। Shadab Khan actually 4 in 1, fielder Shadab Khan, captain Shadab Khan, bowler Shadab Khan और बैट्समैन shadab khan, हर तरफ shadab khan और जलवा। I mean shadab Khan सबसे सक्सेसफुल बॉलर थे। अगर आप देखोगे 4 ओवर में 24 रन एक विकेट पर, कब? जब 195 बने, बाकी सारे गेंदबाज जो थे वो सब पिटे थे। कल शादाब थे जिन्होंने विकेट निकाला और इकॉनमी जो थी वो मेंटेन करके रखा। और वही मैं कह रहा हूं कि वो भरे पड़े थे। हालांकि शुरुआत में उन्होंने कहा भी था psl की जब प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही थी कि 3 in 1 Shadab दिखेगा, ये नहीं होता था कि 4 in 1 दिखेगा, और आज जो उन्होंने वो दिखा के रखा। जबरदस्त उनकी तरफ से गेंदबाजी रही। शादाब और आगा सलमान जब आए तो फिर यहां से पीछे मुड़कर देखा नहीं। shadab khan ने 41 गेंद में 74 रन बनाए, जिसमें 5 छक्के और 6 चौके थे। और आगा सलमान की पारी भी उतनी ही दमदार थी, इनफैक्ट और अच्छा खेले थे वो आगा सलमान। शादाब ने तो फिर भी कई सारे रिस्क लिए, कई सारे कैचेस ड्रॉप थे उनके, थोड़ा सा वो मारने के मूड में थे कि आज मैं मार के जाऊंगा, एक इंप्रेशन छोड़ के जाऊंगा। लेकिन आगा सलमान वाज गुड। 31 बॉल 64 रन, 7 चौके 3 छक्के, 200 प्लस का स्ट्राइक रेट। और सामने वाली टीम चारों खाने चित।
देखिए, सोचा था कि इजी विन लोडिंग है, लेकिन फाइट दे रही है islamabad united, ऐसी बात नहीं है। lahore qalanders game में तो है अभी, रिक्वायर्ड रन रेट अभी भी 10 के आसपास है, लेकिन ये खेल रहे हैं ऑलमोस्ट 10 की रन रेट से, तो कमाल हो गया। विकेट भी ज्यादा नहीं दी है और शादाब ने बढ़िया खेल दिया, ऊपर से हिल्स ने अच्छा खेला, उसको आउट भी कर दिया, बढ़िया कॉटन बोल्ड, लेकिन उसके बावजूद रन ये लोग बना रहे हैं। तो देखते हैं अब ये फिर निकल के मार दिया इसने, यार हो क्या रहा है ये मजाक।
बड़े बड़े बॉलर्स को शादाब 24 में 41 रख के घुटने छक्के मार रहा है।
3 नंबर पे आता है, 3 नंबर पे।
3 नंबर पे आके शादाब 18 में 36 सलमान अली आगा
ये सलमान 18 पे 36 सलमान खेल रहा है यार, ये अपने आपको सलमान खान समझ रहा है इसको।
ये अब रोड भी तो है ना, देखिए आप, ये न्यूजीलैंड थोड़ी है, तो पाकिस्तान की पिचेस है, तो बनाएगा वो।
200 की स्ट्राइक रेट से खेल रहा है, तो मतलब
इसीलिए मुझे लग रहा है कि उसकी वजह से ना, ड्यू फैक्टर की वजह से शायद ग्रिप नहीं हो रही, बॉल से बॉलिंग हो नहीं रही है।
ड्यू फैक्टर भी था और ऊपर से रन भी चलो ठीक है 195, 39 में 63 इजी बनते हैं, इजी 170 की स्ट्राइक
कहां से जीत गए? और ये शादाब जैसा मतलब अजीबो गरीब प्लेयर भी 170 की स्ट्राइक रेट से खेल रहा है, बताओ, Dropped player.
ये अच्छी बैटिंग करी उसने, बहुत अच्छी बैटिंग करी। Haris का तो भरता बनाया इसने
कप्तानी पारी आप देखो,
आप देखिए, शादाब ड्रॉप्ड, आजम खान ड्रॉप्ड, तुम्हारा इमाद वसीम ड्रॉप्ड, सारे ड्रॉप प्लेयरों को मिला के टीम बना ली और टीम जीती है।
हैदर अली ड्रॉप।
और जीत रहे हैं।
और लाहौरियों, कैसा रहा दिन, कैसा रहा आज की रात? shadab khan ने जमकर धुलाई कर दी है, सलमान अली आगा ने जमकर धुलाई कर दी है। नींद आने वाली है क्या? लाहौर कलंदर्स को जो है 8 विकेट से islamabad united ने औकात दिखा दी है। जी हां, आज 8 विकेट से जबरदस्त तरीके से धोया है। और किसने धोया है? उस खिलाड़ी ने धोया है जो इंजर्ड बैठा हुआ था और कहा यह जा रहा था कि इनका करियर खत्म हो गया है, इनको हटाओ टीम से। shadab khan आए बतौर कप्तान के तौर पे islamabad united के लिए। पहले उन्होंने टॉस जीता और उन्होंने दे दी लाहौर को, बोला कि भाई बल्लेबाजी करना है तो जाके कर ले तू। 195 रन लाहौर वालों ने बनाया, 196 रन का टारगेट लगा, बहुत बड़ा टारगेट है। लेकिन भाई कॉलिन मुनरो, एलेक्स हेल्स के जल्दी आउट होने के बाद जब shadab khan ने तीसरे नंबर पे आके हैरिस रऊफ टेपिया, शाहीन शाह अफरीदी और जमान खान की जिस तरीके से धुलाई की है, लाहौरियों को तो नींद नहीं आने वाली है। लाहौर कलंदर्स की टीम अपनी फील्डिंग की वजह से जो आज मैच हारी है। मैच आसानी से इनके हाथ में था। जब आप shadab khan आपको कैच उठा के दे रहा, भाई आप कैच नहीं पकड़ पा रहे हो, सलमान अली आगा क्रीज से बाहर चल जा रहा, आप उनको पिच पे रहते हुए भी थ्रो नहीं मार पा रहे हो सीधे स्टंप पे, तो फिर क्या है, लानत है भाई। इतने भी बॉलर आए सबको धोया गया है बहुत अच्छे तरीके से सर्फ एक्सेल में। और shadab khan के बारे में जो लोग बोल रहे थे कि shadab khan एक अच्छी यूटिलिटी अब नहीं है, उनकी जगह पे किसी और को ढूंढना चाहिए, तो भाई shadab khan ने बता दिया है कि ढूंढने की कोई जरूरत नहीं है, तेरा भाई इधर है, कहां तेरा नजर है।
ले जी, psl के पहले मुकाबले में islamabad united की टीम ने बहुत बड़ा धमाका कर दिया है और lahore qlander की टीम को मार मार कर भैया बंदर बनाकर रख दिया। और shadab khan ने आज बड़ी अच्छी गेंदबाजी तो की है भैया, बैटिंग में तो आज भैया उन्होंने कमाल करके रख दिया है। shadab khan ने 4 ओवर में 24 रन देकर एक सफलता अपने नाम की है।
और shadab khan और आगा सलमान, ओए होए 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 भैया, उन्होंने तो मार मार कर आज, क्या मैं बताऊं आपको, क्या शब्द बोलूं मैं lahore qlander के लिए। हालांकि lahore qlander भैया मेरी फेवरेट टीम है। आज भैया मेरी फेवरेट टीम की जो फैंटी लगी है ना भैया, वो आप सबके सामने है। shadab khan ने 41 गेंदों पर 74 रन बनाए हैं, 5 छक्के और 6 चौके लगाए हैं उन्होंने। 180 के स्ट्राइक रेट के साथ भैया फैंटी लगाई है।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को एक दफ़ा लाइक और शेयर भी कर दें। अल्लाह हाफिज़।